टेस्ट सीरीज में बांग्लादेश को मिली करारी हार, अब टी ट्वेंटी में टीम इंडिया करेगी कड़ा प्रहार। अब कैसे बिल्कुल फ्री में ले पाएंगे टी ट्वेंटी सीरीज का मजा, जानिए टी ट्वेंटी सीरीज की पूरी डिटेल। भारत और बांग्लादेश के बीच टेस्ट सीरीज तो खत्म हो गई है। इस टेस्ट सीरीज में टीम इंडिया ने बांग्लादेश का क्लीन स्वीप करते हुए सीरीज पर दो शून्य से कब्जा जमा लिया है। लेकिन अभी भारत और बांग्लादेश के बीच तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज बाकी है। इस टी ट्वेंटी सीरीज में बांग्लादेश की टीम पलटवार करने की कोशिश करेगी, लेकिन भारतीय धुरंधर इस चुनौती के लिए भी पूरी तरह से तैयार हैं, क्योंकि फॉर्मेट बदल गया है। तो ऐसे में एक बार फिर Suryakumar yadav की कप्तानी में टीम इंडिया की युवा ब्रिगेड मैदान पर उतरेगी। इसी बीच आपको पता होना चाहिए कि ये टी ट्वेंटी सीरीज कब से शुरू होगी, कब कब और कहां कहां पर मुकाबले खेले जाएंगे, और उससे भी अहम बात यह है कि आप कैसे इस टी ट्वेंटी सीरीज का मजा बिल्कुल फ्री में उठा पाएंगे। तो चलिए आपको इस सीरीज से जुड़ी सभी डिटेल्स बताते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। साथ ही साथ हमें कमेंट करके बताइए कि आपको क्या लगता है, क्या team India T twenty series में बांग्लादेश को मात दे पाएगी? क्या team India T twenty series में भी बांग्लादेश का क्लीन स्वीप कर पाएगी? कॉमेंट करके आप अपनी राय हमें जरूर बताएं। कैसा है टी ट्वेंटी सीरीज का शेड्यूल? भारत बनाम बांग्लादेश टी ट्वेंटी सीरीज का पहला मैच छह अक्टूबर को खेला जाएगा। यह मैच ग्वालियर में होना है। ग्वालियर में काफी लंबे अरसे के बाद कोई इंटरनेशनल मैच होने जा रहा है, इसलिए वहां के फैंस के बीच मुकाबले को लेकर गजब का रोमांच देखने को मिल रहा है। इसके बाद नौ अक्टूबर को दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में भारत और बांग्लादेश के बीच दूसरा टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा। सीरीज का तीसरा और आखिरी मैच बारह अक्टूबर को होगा। यह मैच हैदराबाद में है। इसके साथ ही बांग्लादेश का भारत का दौरा खत्म हो जाएगा। सभी मैच भारतीय समय अनुसार शाम को सात बजे से खेले जाएंगे। चलिए हमने आपको ये तो बता दिया कि मैच कब कब और कहां कहां पर कितने बजे से खेले जाएंगे। अब आपको इस सीरीज के लिए चुने गए खिलाड़ियों के बारे में भी बता देते हैं। बांग्लादेश के खिलाफ सीरीज के लिए पहली बार मयंक यादव को टीम में चुना गया है। इसके अलावा ऋषभ पंत को आराम दिया गया है और लंबे समय के बाद जितेश शर्मा की भी टीम में एंट्री हुई है। इसके अलावा I P L में अपने बल्ले से तूफान मचाने वाले अभिषेक शर्मा को भी इस सीरीज के लिए चुना गया है। टी ट्वेंटी सीरीज के लिए बांग्लादेश के खिलाफ टीम इंडिया की बात करें तो Suryakumar yadav कप्तान, Abhishek Sharma, Sanju Samson wicket keeper, Rinku Singh, Hardik Pandya, Riyan Parag, Nitish Kumar Reddy, Shivam Dube, Washington Sundar, Ravi Bishnoi, Varun Chakravarthy, Jitesh Sharma wicket keeper, Arshdeep Singh, Harshit Rana और मयंक यादव टीम का हिस्सा हैं। फ्री में कैसे देखें India versus Bangladesh series? Bharat और बांग्लादेश के बीच खेले जाने वाले मुकाबले का टॉस शाम सात बजे होगा। मुकाबला साढ़े सात बजे शुरू किया जाएगा। टीवी पर आप स्पोर्ट्स अठारह पर मुकाबले का लुत्फ उठा सकते हैं, जबकि मोबाइल पर फ्री में मुकाबला देखने के लिए आप जियो सिनेमा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों अब तो आपको पता चल ही गया कि आप फ्री में कब और कहां कैसे देख सकते हैं India versus Bangladesh T twenty series. लेकिन दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या team India T twenty series में बांग्लादेश को मात दे पाएगी? क्या team India T twenty series में भी बांग्लादेश का क्लीन स्वीप कर पाएगी? कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर बताएं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें। साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा।